हेलो फ्रेंड्स, तो आज ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि आपको मैं ये बता पाऊँ कि आपके इंस्टीट्यूट का मोबाइल एप्लीकेशन भी लाइव हो चुका है। तो उसे आप कैसे सर्च करेंगे, कैसे इंस्टॉल करेंगे, कैसे लॉगिन करेंगे, ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर पे जाएंगे अपने मोबाइल के, आईओएस है तो आईओएस स्टोर पे जाएंगे और यहाँ पे आप सर्च करेंगे Campus Connect. Campus Connect लिख के आप सर्च करेंगे, आपको ये सेकंड ऑप्शन दिखेगा, campus connect APT solution and services. आप इसे इंस्टॉल करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है और ये मेरा डिवाइस पे ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गई। तो आप इंस्टॉल करके क्या-क्या चीज़ें देख सकते हैं वो भी मैं अभी बताऊंगा। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे इंस्टॉल हो गया मेरा और अब ये इसके आगे ओपन आ रहा है। आप इसे ओपन कर सकते हैं। कुछ ऐसे पहले स्क्रीन्स आएंगी, आपको कुछ ऐसा भी आ सकता है कि नेक्स्ट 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 करने को आए, वो बेसिक इन्फॉर्मेशन देगा कि आप क्या-क्या कर सकते हैं इस ऐप में। देन फिर आप नेक्स्ट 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 करके आप इस पेज पे आ जाएंगे जहाँ पे आपको अपना स्कूल या यूआरएल सर्च करना है। आप यहाँ पे SRIMT direct enter करेंगे और यहाँ आपका आ जाएगा S R institute of management and technology. इस पर आप क्लिक करेंगे, ये आपका एक बेसिक प्रोफाइलिंग आएंगी और यहाँ पे ऊपर साइन इन का ऑप्शन आएगा। साइन इन में मैं एक बच्चे का लॉगिन करके दिखा भी देता हूँ। ये आप लॉगिन कर सकते हैं, आपकी बेसिक प्रोफाइल यहाँ पे दिखाएगी। उसके बाद आपको डायरेक्ट अभी फ़ीस पे आना है। यहाँ फ़ीस का ऑप्शन है, यहाँ आपको टोटल फ़ी ड्यू दिखा देगा, जितना आपका प्रीवियस बैलेंस है, करंट ईयर का बैलेंस है, वो सब टोटल करके यहाँ पे ड्यू दिखा देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपनिंग बैलेंस फोर्थ ईयर का, PDPC, each and every fees यहाँ पे आपको दिखा सकता। आपको अगर ऑनलाइन भी पे करना है तो आप यहीं पे व्यू पे जाके आप यहाँ प्रोसीड करके यहाँ पे भी कर सकते हो। ठीक है, जो भी मोड आप चूज़ करेंगे। ऑटोमेटिक ये रिसिप्ट भी कट जाएगी आपकी। ठीक है, तो अभी मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ।
और मैं वापस ऐप पे आ जाता हूँ। और अगर आपको कुछ पार्शियल अमाउंट पे करना है तो आप यहाँ पे खुद टाइप कर सकते हैं। मान लेते हैं दस हज़ार देना है, दस हज़ार लिख के पे फीस कर देंगे, सेम प्रोसेस। ठीक है, अभी मैं बैक आता हूँ। ये आपकी है ड्यूज़ फीसेस, आप ऊपर देख रहे हैं फ़ी ड्यू, ये है आपके पेड फीसेस। यहाँ पे आपकी पेड फीसेस आ जाएंगी जो भी आपकी पेड रहेंगी। और अगर किसी में आपने पार्शियल पेमेंट कर रखा है, फुल्ली पेड नहीं है, तो वो पेड में नहीं शिफ्ट होती, बट आपको यहाँ नीचे रिसिप्ट उसमें मिल जाती है। व्यू फीस जब आप करेंगे, नीचे जाएंगे तो कोई भी आपने अगर पेड की होगी तो नीचे यहाँ पे मिल जाएगी, अगर पार्शियली किसी में पेड है। और कोई भी फीस जब फुल्ली पेड हो जाती है तो आप वो आप क्या करेंगे, यहाँ पेड में, पेड फीस में आपको वो दिखने लगेगी। ठीक है, तो ऐसे आप अपना फीसेस का अभी देख सकते हैं। बाकी आपको आप रेट भी कर सकते हैं, अगर आपको थोड़ी पहले से ज़्यादा सहूलियत मिल रही हो तो आपको आप ज़रूर रेट करिएगा मोबाइल ऐप को। ठीक है, thank you, that's all.